प्रदान मंत्री निरेंद्र मोदी आज 79 वर्ष किर हो गए और इस अब्दर पर उप राश्पती M.V.N. नाइडू, रक्षा मंत्री डाजनाज सिंग और भाजपा ध्यक्ष एवम ग्रह मंत्री अमिल शाज समेट तई नेताओं ने उन्हें जन दिन की शुपकाम नाइडी नाइडू ने अपने संदेश में कहा कि मोदी के सक्षम नित्त्तों में देश लगातार प्रगति का रहा है अमिर्शाने मोधी को बढ़ाय देते वे स्ट्वीट किया कि आपके दित्रत्तों में उभरते नए भारत ने विश्व में एक मजबूत, सुरक्षिर और विश्वर्ष से लिए राष्ट के रूप में अपनी पहचान बनाई है हर भारतिय के जीवन को सुगम बनाने के लिए आपका परिक्षम, एवं संकल्प, भाव अमारे लिए एक प्रेणा स्तोत्र है एक जन्प्रतिनीधी, एक कार्यकर्ता और एक देश्वासी के रूप में आपके साथ राष्ट पुरल निर्मान में भागिदार बनना सुभाग्य की बात है इश्वर से आपके स्वस्थ, जीवन, एवं जीरगायों की कामना करता हो केन सरका से 36 का आखला रखने वाली पंचिममंगाल की मुख्यमंत्री मम्ता बैनर जी बुद्वार को प्रधानमंत्री नरिंद्रमुज दे मुलाकात करेंगी वो चार दिवस्थी यात्रा पर मंगलवार सुभत दिल्ली पहुँच रही है प्रस्ताविद बैठक को महत्पूंड माना जा रहा है और ये ऐसे समय में हो रही है जब त्रिनमुल कॉंग्रेस के कई नेटा और कॉलकाता के पूर्व आयोग्द राजिद कुमार घोटालो मामलो में सीबी आई जांच की घेरे में है पाच्पा और प्रधानमंत्री मोधिक की कट्तर आलोचक ममता लोगसवा चुनाओ में पाच्पा द्वारा पच्चिम मंगाल में 18 सी जीतने से पहले ही नरास्ती अमेरिकों के राजपत्री डोनल्ड ट्रम्प ने कहा कि वो भारत और पाकिस्तान के प्रधानमंत्रियों से शीग्र मुलाकात करेंगे उन्होंने साथ ही कहा कि दोनों देशों के बीच जनाव कम करने की दिशा में काफी प्रगतिव हुई है ट्रम्प 22 सितंबर को फुस्टन में होने वाले आउदी मोधी कारिक्रम में प्रधानमंत्री नरेनर मोधी के साथ भारती अमेरिकों को संबोदित करेंगे लेकिन उन्होंने ये नहीं बताया कि वो पाकिस्तान के प्रधानमंत्री इम्रान घान से कब और कहां मुलाकार करेंगे भारती वायू सेना को अरनाचर प्रदेश में एक और एडवांस लेंडिंग ग्राउंड मिल गया है यहां से पिक्स विंग के एरकाफ जैसे एन बत्ते मिराज 2000 सुकोई 30 मक1 जगवार और तीजस उडान भर सकेंगे इस एडवांस लेंडिंग ग्राउंड के फिर से सक्री होने से वायू सेना को पूर्वत्तर में ऑपरेशन को अन्जाम देने में सुविदा होगी चीन के साथ बढ़ते तनाव के बीच ये लैंडिंग ग्राउंड भार्ति वायू सेना को एक ताकत प्रगदान करेगा रक्षा प्रवक्ता ने बताया कि 18 सितंबर को फिक्स विंग के विमानों से संचालन के लिए अर्नाचल प्रदेश में पूर्वी एर कमांडर एर मार्शल, आर्डी माथूर और पूर्वी सेना के कमांडर लेफ्टि जर्नल अनिल चुहान सैंक तुरूप से विजे नगर एडवांस लैंडिंग ग्राउंड का उठाटन करेंगे ये अधिकारी वाईू सेना के एन बत्तिस विमान से विजे नगर एलजी पर उतरेंगे रेल टिकेट के लिए भेज़े जा रहे सांसदों के फर्जी पत्त्रों से परिशान होकर रेल मंत्राले ने विए पी कोटे के तहट प्रतिक्षा सूची के टिक्तों को पॉम भरने की प्रक्रिया कड़ी करती है मंत्राले ने अब सांसदों को आधिकारे लेटर हेट्स की प्रति बेजने का आगरे किया है ताकि फर्जी हस्ताक्षर वाले पत्तों की पैचान की जा सके रेल मंत्राले लटभट सभी प्रमुक्त प्रेनों में पांच पिशिदी कोटा बी आईपी लोगों के लिए रखता है इनमें केद्रे मंत्री, सुप्रीम कोट और हाई कोट के जज, सांसर, विधायक आधि होते हैं इन्हें अचानक कहीं जाने के लिए यदि कन्फर्म टिकेट नहीं मिलता तो रेल मंत्राले से बी आईपी कोटे के तहट कन्फर्म कराने का आग्रह करते हैं विश्वयम के साथ रिष्टेदारों और परिस्टों के लिए भी आग्रह कर सकते हैं रक्षा अनुसुन्धान एवन्विकास संगठन DRDO का एक अन्मान्ड एरियल वहिकल UAV मंगलवार सुबर करनाटत में दुर्गटना ग्रस्टों किया इतर दुर्व जिले में सुबर 6 बजे UAV दुर्गटना ग्रस्ट हुआ ये DRDO का रुस्तम दो UAV था आज इसका ट्राइल किया जा रहा था ग्रेमंत्री अमिश्यात द्वारा देश के लिए एक भाषा की पैरवी करने के प्रिष्ट भूमी में कॉंग्रिस के पूर्वेब जेक्स राउल गांदी ने कहा कि कई भाषों का होना इस देश की कमजूरी नहीं है। उन्होंने ट्वीट कर कहा कंणड, उडिया, मराथी, हिंदी, और तमिल, अंग्रेजी, उज्जराती भाषाय हमारी कमजूरी नहीं है। मलेशिया के प्रिदानमंत्री डॉक्टर महातिर मौम्मद ने कहा कि जाकिर नाइक को लटाने को लेकर प्रिदानमंत्री मोदी से कोई बात नहीं हुई थी, नाइक को ज्यादा देश्ट नहीं चाते हैं। मलेशियाई मीडिया के अनुसार प्रजानमंतरी महातिर मुहम्मद ने जाकिर नाइक को भारत को लटाए जाने की संभावना को लेकर पूछेगे सवाल के जवाब में कहा कि उसे ज्यादा देश नहीं चाहते हैं। मैं प्रजानमंतरी नरेंद्र मोदी से मिला हूँ। उन्होंने भी उसकी मांग नहीं की थी। ये शक्स भारत के लिए भी परिशानी का सबब बन सकता है। उन्होंने कहा कि जाकिर नाय इस देश का नागरिक नहीं है। उसे पिछली सरकार ने साई निवासी का दर्जा दिया था। साई निवासी को देश के सिस्टम तथा राजनीती के बारे में चिपनी नहीं करनी चाहिए। उसने इसका उलंगन किया है। इसलिए अब उसे बोडने की अलुमाती नहीं है। प्रजानमंत्री नरिंद्रमोदी आज 69 साल के हो गए। वो अपना जनम दिन गुजरात में मनाएंगे। मंगलबार को प्रजानमंत्री मा का आश्रवाद लेने के बाद सरदार सरोवर डैम पहुँच गए। जहां उन्होंने नर्मदा नदी की पूजा अर्चना की। पतादे की 101 पंटों ने इस दुरान मंत्रों चारण के साथ पूजा अर्चना संपन कराई। इससे पहले प्र पाणी और राजपात, अचारे देववरत की मौजुद थे। कॉंग्रेस की अंतरम अध्यक्ष सुन्या डादी ने प्रधान मंत्री नर्ण मूदी को जन्मदिन की बताई दी है। सोन्या ने अपने गधाई संदेश में कहा कि वो प्रधान मंत्री को जन्मदिन की बताई देते हैं और उनके स्वास, खुशाल और दिर्गाई होने की कामना करती हैं.